Vertebrates के बारे में हम काफी डीटेल में पढ़ चुके हैं Let's learn about Invertebrates Invertebrates किसे कहते हैं? गेर फिकारिया जानवर यानी Invertebrates ऐसे जानवे जिन में रीड की हड़ी नहीं होती गेर फिकारिया जानवर कहलाते हैं रोई समीन पर मुख्लिफ इक्साम के गेर फिकारिया जानवर पाए जाते हैं कीडे मकोडे, स्नेल्स, स्टार फिश और वर्म्स वगएरा गेर फिकारिया जानवरों की मिसाले हैं कीड़े मकोडे, इंसेक्ट्स, कीड़े मकोडे, हश्राद, जोड़दार टांगों यानि जॉइंटेट लेक्स वाले मशूर इन्वर्टिब्रेट हैं, इनके जिसम कतादार यानि सेग्मेंटेट होते हैं, च्यूंटी, तितली, शेहत की मक्ही, कौक्रोज यानि लाल बिक कीड़ो मकोडों में छेट आगे होती हैं, यानि तीन जोड़े होते हैं, इनके जिसम की बेरुनी सथा पर सख्त होल या धांचा होता है, जो जिसम की रिफाज़त करता है, बेरुनी धांचा कीड़े मकोडों के अच्साम को सहारा भी देता है, स्टूरिंस चलिए इस से एक एनिमेटेड वीडियो देखते हैं, मैं इस फिल्म में इनवर्टिब्रेट के बारे में बात करूँगा, बगएर बोन वाले जानवर, इनवर्टिब्रेट हमारे इर्दगिर्द होते हैं, बिलकुल उन कीड़े मकोडों के तरह और कभी कबार हमारे अंदर भी, सब इ ये के उन में रीड की हड़ी या हड़ी की गिरा नहीं होती, ये वीडियो इन वर्टिब्रेट की आठ किसमों को कवर करती है, और मसामदार जानवरों यानि और एफरा से शुरू होती है, उसके बाद हमारे पास हैं आभी मोंगे, जिनने हम नाइडेरिया कहते हैं, फिर च पिल्केदार जिसम वाले जानवर जिनने हम एनलीडा कहते हैं, जियादा टांगो वाले जानवर जिनने हम आर्थरो पॉड़ा कहते हैं, पिल्पिले जिसम वाले जानवर जिनने हम मॉलसका कहते हैं, और खारपुष्ट जिनने हम एकाइनो डर्मेटा कहते हैं, मैं हर किसम क कुछ खसूसियात बियान करूंगा तो सबसे पहले हैं मसामदार जानवर यानि पोरेफरा ये ऐसे इनवर्टिब्रेट हैं जिनको हम आम तौर पर इस्पंज कहते हैं ये जादतर नमकीन समुंदरी पानी की तेह में रहते हैं ये मसाम और फिल्टर फीडर से ढखे होते हैं आभी मोंगे नाई डेरिया ये ऐसे इनवर्टिब्रेट होते हैं जिनके डंक वाले खुलिये मशूर होते हैं आम मिसालों में जेली फिश और सी एनिमोंस ये जादतर समुंदरों में पाय जाते हैं और इनका जहर तकलीफ दे होता है चिप्टे कीडे प्लेटी हलमेंथीस की किसम में फ्लैट वर्म शामिल हैं इन में सबसे मशूर टेप वर्म होते हैं और आप तस्वीर से देख सकते हैं ये फ्लैट और बचसूरत हैं ये ज्यादतर तुफैली होते हैं जो जानदार के अंदर रहते हैं ये वाले वर्म पिन वर्म कहलाते हैं लेकिन ये वर्म जैसे नजर नहीं आते ये अपनी किसम बगएर जोड़ वाले कीडे यानि निमेथल मेंथीस से तालोग रखते हैं ये वर्म के ऐसे ग्रुप हैं जिनके जिसम धागे की तरह गूल होते हैं इनके मूख और मकद होते हैं और ज्यादा तर ये तुफैदी होते हैं अगली किसम खलकेदार जिसम वाले जानदारों यानि एनलाइडा में आपके सेग्मेंटेड वरम शामिल हैं इनमें शायद सबसे मशूर केंचोई हैं और तस्वीर में से देखकर आप बता सकते हैं कि इसके छोटे छोटे हिस्से होते हैं इनमें खाने का पोटा होता है और उनमें काफी पेचीदा निजामें इनहिजाम होता है ज्यादा टांगो वाले जानवर आथरोपोडा इसमें ऐसे जानदार शामिल होते हैं जो एक्जो स्केलेटन रखते हैं और एक सर चाती और पेट रखते हैं इनको मजीद आर्शनाइल्स में तक्सीम किया जाता है जिन में मकडियां, कशरी जानवर, जिन में जींगे शामिल है और एक बहुत बड़ा ग्रुप जो इनसेट्स कहलाता है शामिल है जो पूरी दुनिया में पाया जाता है अगली किसम मॉलस्का कहलाती है इसमें नरम जिसामत वाले जानदार शामिल है और उनमें बहुत से जानदारों के शेल होते है जैसा के सनेल, लेकिन कुछ के अंदरूनी शेल होते है इसमें ऑक्टोपस, स्कुड, कटरफिश और सल्गिस भी शामिल है ये स्टारफिश जानदारों के एक ग्रुप में पाई जाती है जिने हेकाइनो डर्मेटा कहते है इन जानदारों के जिसम नोकदार होते है ये ज्यादातर समुन्दरों की तेहों में पाई जाते है इन में मूँ और मकद होते है और ये हरकत तो कर सकते हैं मगर बहुत सुस्ती के साथ वर्म्स Worms नर्म और मिलाइम जिस्म वाले गैर फिकालिया जानवर हैं इनकी टांगे नहीं होती आम तोर पर इनके जिस्म की विनावट साम की तरह लंबूतरी होती है Catchway यानि Earthworms और Tapeworms ऐसे Worms हैं जिनके जिस्म बहुत सारे कतों में मुलकिसम यानि कतादार सेग्मेंटेड होते हैं शकल 1.12 Platforms और Roundworms के जिस्म कतादार नहीं होते Students चलिए इस टॉपिक से रिलेटिड एक एनिमेटिड विडियो देखते हैं Invertebrate कीडे मकोडे मखलुकात के एक बड़े ग्रुप से तालुक रखते हैं जो Invertebrate कहलाते हैं सब Invertebrate में एक आम खसूसियत पाई जाती है वो ये कि इन में बैकबॉन नहीं होती कुछ Invertebrate का हिफाज़त के लिए बेरोनी जिल या शेल सखत होता है जबके कुछ का नरम और मसामदार होता है Invertebrate में कितनी टांगे होती हैं Invertebrate में टांगों की तदाद मुख्तलिफ जानवरों में मुख्तलिफ होती है स्पाइडर की आठ टांगे होती है सेंटीपेट की तकरीबन तीज टांगे होती है Earthworm की एक पी टांग नहीं होती स्नेल पत्ली सी चोड़ी जिल्ली पर सरकते हैं इसकी कमर पर एक सخت पेज़दार शेल होता है जिसके मुख्तलिफ शकलें और जिसामत होते हैं स्नेल अपने आप को इस शेल के अंदर छुपा लेता है स्नेल एक स्नेल अपनी कमर पर अपना घर उठाकर खूमता है एक स्नेल की आंखें इन लंबे पंबे पोपोटों के आखिर में होते हैं क्या आप जानते हैं बास वर्म्स खुराख हासिल करने के लिए बड़े जानवों के अचसाम में रहते हैं। आपकी मलूमात के लिए स्टारफिश और सी एनिमोन समधरी गैर फिकारिया जानवों की मिसाले हैं। एक एक्टिविटी करते हैं। आप सब बच्चों के बुक में एक्टिविटी दी गई है जिसमें आठ गयर फिकारिया जानवों के नाम छुपे हैं। जिनकी रीड की हड़ी यानि बैक्बॉन नहीं होती। लेट्स फाइंड आउट अदर नेम्स। एक को कलर कर दिया गया है बाकी आप खुद ढूलिए। स्नेल पहरे से कलर हुआ है। स्टार फ्रेश। केंचवा। मक्खी। चहद की मक्खी। तिट्ली। चियूंटी। जैलिफिश। ये जानवर गैर फिकारिया जानवर कहलाते हैं। आएए अब हम कुछ सवालात के जवाब सूचते हैं। कि appliances बलाँ ऐसे जानवरे समप्पीज ज्यान वींटे समार्य। इज जानवरे जानें। प्रेशन the वालीय। अमप्पैट इ सक्षब्स थर्तप diff już जी लोव प्रम्त बच्चों दुनिया में अल्मॉस्ट कितनी टाइप्स की फिशेज मौझूद हैं? जी हाँ, 25,000 इक्साम की Students, यकीनन आपको classification and characteristics of animals की topic अच्छे से समझ आ गए होगे मिलते हैं नेक्स टाइम इसे अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए अलाहाफिस बच्चों